स्टार्ट करें आज का lesson. Good evening Shashank. Okay, let me start. देखिए english में actually there are three verbs, तीन वर्ब्स होती हैं जो बहुत कॉमन है, जो आपको सीखना चाहिए, क्योंकि english में तीन वर्ब हैं important, to be, to have, to do. Let me repeat, to be, to have, to do. अगर हम आपने इन तीन, तीनों वर्ब्स पे कमांड कर ली तो आपकी बहुत सारी बेसिक grammar कवर हो जाती है। मेरा, मेरा जो पढ़ाने का तरीका होगा थोड़ा सा अलग है, जिस तरह से आपने स्कूल कॉलेजेस में पढ़ा है उससे थोड़ा सा अलग जाएगा। आपने टेंस से शुरू किया है, मैं भी टेंस पढ़ाऊंगा, लेकिन उसको तरीका, उसका तरीका थोड़ा सा अलग होगा। देखिए तो आज से शुरू करते हैं। पहला जो है टू बी वर्ब। मैंने आपको बताया तीन वर्ब्स होती हैं, तो टू बी है ना, english में जितनी वर्ब्स होती हैं उनकी पांच फॉर्म्स होती हैं। कितनी फॉर्म्स होती हैं? पांच फॉर्म्स, ठीक। एक वर्ब है टू बी, तो इसका पहला पार्ट हो गया टू बी। टू बी का प्रेजेंट पार्ट अगर देखें तो इसमें प्रेजेंट में क्या आता है? Is, am, are, right? Is, am and are. There are three parts, fine. Now past में जाते हैं, पास्ट में कितने फॉर्म्स हैं? इज और एम की जगह आप क्या लगाओगे? वॉज। इज और एम की जगह क्या लगाना है आपको? वॉज लगाना है। नाउ आर की जगह आप क्या लगाओगे? वर। एक बार फिर से समझिए मैंने क्या बोला, प्रेजेंट में इज की जगह आपको लगाना है वॉज, एम की जगह भी क्या लगाना है? वॉज, और आर की जगह क्या लगाना है? वर, राइट। फ्यूचर में जब जाते हैं तो इज और is am are was were की जगह आपको will be या शैल बी का यूज करना है। Will be and shall be. Guys आप सबको दिख रहा है? राव अभी भी नेटवर्क प्रॉब्लम हो रही है क्या? Good evening Shashank Dikshit, nice to see you Shashank after long time. To be, to have, to do verbs, very good, very good, सही जा रहे हैं, है ना। आपने भी कुछ स्टूडेंट्स हैं जो शायद पुराने भी हैं, जो इंस्टीट्यूट में पढ़े हुए हैं, उनको कुछ पुरानी यादें ताज़ा हो गई होंगी, राइट। तो आगे बढ़ते हैं। Of course this session will, uh, help you a lot to understand the basic things. मैंने क्या बताया? टू बी, टू बी के प्रेजेंट फॉर्म्स क्या होती हैं? Is, am, are, पास्ट की वॉज, वर और फ्यूचर की will be and shall be. इसके दो पार्ट और होते हैं, being and been, being and been, right. तो ओवरऑल फिर से समझते हैं, मैंने आपको क्या बताया? टू बी, टू बी में क्या होता है? सबसे पहले क्या बताया मैंने चीज? टू बी में प्रेजेंट में होता है is, am, are, पास्ट में was, were, right, and future में will be, shall be और बीइंग, been. देखिए ये टू बी की एक ऐसी, टू बी एक ऐसी वर्ब है जिसकी एट फॉर्म्स होती हैं, आठ है ना, नंबर एट, एट फॉर्म्स होती हैं। पहला हुआ टू बी, फिर इसके प्रेजेंट के थ्री फॉर्म्स तो हो गए फोर, वॉज वर मिलाया तो क्या हो गया? Four plus two six, and फिर इसके बाद सेवन एट, राइट। ये देखिए ओवरऑल तो इसके एट फॉर्म्स होते हैं। विल बी, शैल बी ये फ्यूचर के साथ जाता है, है ना। चलिए अब इसको डिटेल में थोड़ा समझते हैं कैसे चलता है। आपके सामने स्क्रीन है, वही जो आपने पढ़ा।
Hello Deep, Ravi, good evening all guys. आपने बताओ अभी तक क्या देख लिया? Yogesh, to be, to have, to do, और इसमें हम लोग टू बी को समझ रहे हैं। कितनी फॉर्म्स होती हैं इसकी बताइए? एट फॉर्म्स, है ना, एट फॉर्म्स होते हैं। ऑलराइट, चलो और थोड़ा डिटेल में समझते हैं। जब हम, जब हम टू बी का यूज करते हैं, टू बी का यूज करते हैं तो इसमें देखो, प्रेजेंट में यूज हो रहा है am, I am a student. Past में जाएँगे तो इसका पास क्या होता है? वॉज। इसका पास क्या होता है? वॉज। तो एम की जगह यहाँ पे क्या हो गया? वॉज। एम की जगह क्या हो गया? वॉज। और फ्यूचर में जाएँगे तो will be, future में जाएँगे तो क्या हो जाएगा? Will be. Eight forms, very good Khushboo, Surabhi, बिल्कुल सही कहा आपने, एट फॉर्म्स होती हैं, है ना। तो इसमें आ, हम थोड़ा आगे बढ़ रहे हैं। पहला सेंटेंस है I am a student. देखिए गाइज, ये बहुत सारे स्टूडेंट्स को ऑलरेडी बनती है चीज। इसमें समझना क्या है? समझना यह है कि ये किस तरह यूज हो रही है और इसको प्रोनाउंस कैसे करते हैं। आपको सेंटेंस सही तरीके से बनाना आना चाहिए, प्रोनाउंस करते आना चाहिए, मतलब सही उच्चारण आना चाहिए। पहला है आई। अब आप थोड़ा उच्चारण पर ध्यान दीजिए, प्रोनाउंसिएशन पर ध्यान दीजिए। आई, आई नहीं, इसको क्या बोलते हैं? आई। क्या बोलेंगे? आई। और आई के साथ क्या लगता है? एम। आई के साथ लगता है एम, तो आम। इसको आम बोले, आम। आप बोलेंगे सर आम, it is not आम, it is not I am, it is आम। Repeat after me, come on, repeat, आम। Yes, very good Yogesh. हाँ, इसको क्या बोलना है? आम। अब नेक्स्ट उसके बाद क्या दिया है? अ। ये क्या है? अ की ए? ये देखिए वैसे इसको ए बोलते हैं, लेकिन जब इसको आप एम्फेसाइज नहीं कर रहे हैं, जोर दे के नहीं बोल रहे हैं, तो ए को ए ना बोल के आपको क्या बोलना है? अ, ठीक है। और वो उसके बाद आने वाले वर्ड से कनेक्ट होके ही बोला जाएगा। अ स्टूडेंट, बोलिए a student, repeat after me, a student, very nice. तो आम, आई को जोड़ा एम से तो आम, और अ को जोड़ा स्टूडेंट से तो a student. I am a student, I am student. अब जोड़ के बोल दिए I am a student, very good, I am a student, yes. बाबू भाई बिल्कुल सही जा रहे हैं, अ स्टूडेंट। दीप, दीप, हाँ, आम, क्या बोलना है इसको? आम। तो I am a student, nice. अब जब इसका पास करेंगे, बोला है मैं स्टूडेंट था, अभी हमने बोला था I am a student, मैं मतलब मैं स्टूडेंट हूं। जब बोलना है पास कि मैं स्टूडेंट था, तो क्या बोलेंगे? I was a student. I was, क्या बोलेंगे इसको? देखिए I was, लेकिन जब कनेक्ट करके बोलते हैं स्पोकन english में तो फास्ट क्या बोलते हैं? I was, I was. Thanks sir, I am enjoying. Alright, thank you online study help Abhishek. I am a student, very good. अ, अ को अलग से नहीं बोलना है आपको, क्या आप, आपको अ को उसके साथ आने वाले वर्ड से जोड़ के ही बोलना है। I am a student, I was a student, बोलिए I was a student. It is not I was और आई बाज। <laughs> कई सारे इंडियंस बोलते हैं आई बाज, बाज नहीं वॉज, इज नहीं इज, बोलिए is, is, yes, ऐसा करना है ना, तो इज बोलना है, was बोलना है, लेकिन जब कनेक्ट करके आएगा तो I'm, I was, I was, I was a student. और जब I will be a student होगा तो I will को, देखो will के लास्ट में क्या डबल एल है ना, तो आप इसको बस डबल एल याद रखो, आई। कई स्टूडेंट्स बोलते हैं कि सर आई के साथ तो शैल आना चाहिए, यहाँ पर grammar में पढ़ा है कि शैल आना चाहिए। देखो शैल के लास्ट में क्या है, डबल एल, विल के लास्ट में क्या है, डबल एल, तो आप इसको ऐसा बोलो, आ, मैं यहाँ लिखता हूँ, इसको आप ऐसा बोलो आयल, या अपोस्ट्रोफी मान लीजिए, ये क्या हो गया आयल, तो आपको इसको ऐसा बोलना है I'll, repeat after me, I'll. हाँ हाँ, देखते भी जाइए और बोलते भी जाइए, कमेंट भी करते जाइए, ठीक है। I'll, I'll be a student, very good. So the first sentence is I am a student, मैं स्टूडेंट हूँ। I was a student, मैं स्टूडेंट था। I'll be a student, मैं स्टूडेंट होऊँगा, राइट, वेरी गुड। नाउ समझ में आया इतना गाइस? आयल, खुशबू तुम, पुष्पेंद्र प्रजापति बिल्कुल सही बोलना है, क्या बोलना है, I'll. Okay, now moving towards the next sentence, we के साथ लगता है आर, प्रेजेंट में क्या लगाएँगे, are. Now again focus on the pronunciation part. इसको गाइस आर नहीं बोलना है, इसको आर नहीं बोलना है, इसको क्या बोलना है, are. Curl your tongue a little bit like this, जीभ को थोड़ा सा मोड़िए, ऐसा बोल के थोड़ा सा पीछे खींचिए, फिर बोले are. Yes, practice, practice this. See, this is the real English sound you have to learn. See, आपने कभी देखा होगा जो बच्चे बहुत अच्छे english बोलते हैं, फ्लुएंट english बोलते हैं, उनकी english में बेसिक डिफरेंस यहीं से आता है। और ये आपको फ्लुएंसी टेक्निक सिखाई जा रही है कि आपको बोलना किस तरह है। आप बोलेंगे सर क्या जरूरी है, अच्छी english बोलना है तो जरूरी है, कीजिए, राइट। क्या करना है, जीभ को ऐसा मोड़िए, फिर बोलिए are, are, very good, are, right. तो we are students, we are students. Harshit, Harshit Vashisht, अरे वाह Harshit, nice to see you after long time. We are students, S लगाओ, ज्यादा लोग हैं, are, yes, very good. Surabhi, Shivam, thanks sir, will definitely cover some topics which I missed. Exactly, exactly will cover. Hariom Rajgupta, good evening, good evening. Deep, yes, very good. चलो आगे बढ़ रहे हैं। We are students, repeat after me, we are students, students, a student नहीं, कई लोग ये भी बोलते हैं a student, ना students, very good. Now next is we were, we were, वही चीज जो आर के साथ है इसके साथ फॉलो करना है, we were, curl your tongue, बोलिए we were, very good. अब जोड़ के बोल दीजिए we were, we were, we were, we were students, we are students, हम स्टूडेंट्स हैं, we were students, हम स्टूडेंट्स थे, will be students. अब, अब बोलना will shall be कि will be, आप तो क्या बोलना, डबल एल याद रखिए, क्या बोलना, will be students, will be students, very good. Now moving towards the next part. Next part is saying he is a student, he was a student, he will be a student, he will be a student, right? He is a student, he is को शॉर्ट में क्या बोलना, he is, बोलिए he is, He's कैसे लिखेंगे इसको? आप ऐसे लिखेंगे he apostrophe S S, he's कैसे लिखेंगे? ऐसे लिखेंगे और बोलेंगे कैसे? हीज, ही इज नहीं, he is, is no, many people make this mistake. क्या बोलना है? हीज, हीज अ स्टूडेंट। और पास में जाके बोलेंगे ही वाज अ स्टूडेंट, पास में बोलेंगे he was a student, and future में बोलेंगे he will be a student. कौन कौन आ गया? We are, we are, very good. Pushpendra Prajapati, we are students, we will be student, he's, he's, he'll be a student, he is a student. Very good. Rajdeep, सही जा रहे हैं। Payal, Surabhi, Khushboo, Aarti, nice, nice to see you, Himanshu. He's, he's. Sahil Soni, it is a very good idea. Now we can learn at home. Thank you, sir. Thank you to you also. Nice lecture. I am enjoying it. Deep, enjoy कर रहे हैं? आगे बढ़े। तो अभी तक हमने क्या सीखा? To be में is, am, are, was, were, will be, shall be का यूज। चलिए आगे बढ़ रहे हैं। नेक्स्ट पॉइंट आता है कि यूज कैसे होता है। बहुत सिंपल है, पहले जल्दी से समझ लो। प्रेजेंट में सब्जेक्ट अगर, सब्जेक्ट अगर, I we you he she it हो तो क्या करना है, उसके साथ क्या लगेगा ये समझो। आप लोग गाइस एंजॉय कर रहे हो ना सेशन को? सेशन को एंजॉय कर रहे हो ना? तो एक काम करो, मुझे आपकी कम से जितने भी स्टूडेंट्स एंजॉय कर रहे हैं लाइक करें। कितने स्टूडेंट्स जो लाइक कर रहे हैं इस, इस लेक्चर को, आपको लाइक करना है। अभी जाओ और हम्म, आ, बीच में एक वो आया है आ, कि आर और आर में क्या डिफरेंस है, मैं आपको बताता हूँ अभी। साउंड में क्या डिफरेंस, सब लोग जाओ और जाके सेशन को लाइक करो। Yes sir, yes sir, enjoy कर रहे हैं ना? Very good, thank you so much. तो वहां पे जाके एक लाइक ऑप्शन पे जाके क्लिक करना है आपको अभी। Yes sir, Rao is saying yes sir, good, very good. अभी देखो यहाँ पे एक स्टूडेंट ने पूछा कि यहाँ पे मैं थोड़ा सा टॉपिक चेंज कर रहा हूँ, आर है ना, this is R H O U R and O U R R के साउंड में क्या डिफरेंस है, right? A R E R, O U R R को दोनों को एक जैसे प्रोनाउंस करो, बोलो आर आर, बोलिए मेरे साथ भाई, ऐसे काम नहीं चलेगा, बोलिए आर, हाँ वेरी गुड, है ना, आर। और उसके बाद ये जो साउंड आता है एच ओ यू आर, इसमें एच म्यूट है, एच इज म्यूट और इसका कोई साउंड नहीं है, लेकिन आपको बोलना है इसको hour, hour, an hour, two hours, two hours, two hours, right, ऐसे प्रोनाउंस करते हैं। A R E R O U R R, this is a bit different, hour. I hope I am clear. Clear हुआ गाइस?
सुरभि दामदे कह रहे हैं आर टारगेट या this sound is R. Yes, very good. Yes, Lata Maithil भी आ गए हैं। Yes sir, thank you so much sir, I am enjoying. तो लाइक किया कि नहीं? सबने लाइक कर दिया? सेशन को लाइक करो जाके यार, <laughs> और अपने फ्रेंड्स को बोलोगे सब्सक्राइब करें, शेयर भी करना है। देखिए ये बहुत बेसिक लेसन है, बहुत सारे स्टूडेंट्स को ऑलरेडी बनता है, लेकिन जिनके पास इसकी पहुँच नहीं है उनके पास पहुँचना चाहिए। हमने आपको शुरू में क्या बताया था? सिखाना है, लोगों को बताना है। हाँ, तो सीखिए, आई के साथ प्रेजेंट में लगता है एम, वी के साथ लगता है आर, यू के साथ आर, ही के साथ इज, शी के साथ इज, इट के साथ इज, दे के साथ आर। कुल मिला के बस इतना ध्यान रखना है, आई के साथ एम लगेगा, एम केवल आई के साथ लगता है प्रेजेंट में। आर कहाँ लगता है? प्लूरल सब्जेक्ट्स के साथ, वी, यू, दे, ये तीन प्लूरल सब्जेक्ट्स हैं। तो प्लूरल सब, प्लूरल सब्जेक्ट मतलब एक से ज्यादा, you singular भी होता है, प्लूरल भी होता है, लेकिन इसके साथ लगती प्लूरल वर्ब है। मैं फिर से बता रहा हूं, आप फिर से समझिए, ये आपको आगे जब मैं grammar लेसन पढ़ाऊंगा वहां भी काम आएगा। You singular भी होता है, प्लूरल भी होता है, लेकिन इसके साथ वर्ब हमेशा प्लूरल ही लगती है। तो वी, <clears throat> वी, यू और दे के साथ आपको क्या लगाना है? Are, are and here are, right. और जो सिंगुलर पर्सन होते हैं, सिंगुलर सब्जेक्ट होते हैं, उसके साथ क्या लगता है? Is, is, is. कोई नाम आएगा तो उसके साथ भी इज आएगा, ज़्यादा कोई प्लूरल नाउन होगा तो उसके साथ भी आपको आर लग, उसके साथ आर लगाना है। आई के साथ एम फिक्स है। कुछ स्टूडेंट का ये देखो, आप थोड़ा सा इसको ये भी समझ, समझ सब्जेक्ट ये है, ये आई और वी, ये कौन कहलाते हैं? First person. इनको क्या कहते हैं? First person. क्यों कहते हैं? ये स्पीकर होते हैं, जो बोल रहे हैं वो कौन होते हैं? First person. कौन होते हैं? First person, right. So first person कौन होते हैं? बोलने वाला। जैसे मैं अभी आपको पढ़ा रहा हूं तो मैं कौन हूं? First person. वेरी गुड, समझ में आया? मैं कौन हूं? First person. और जो सुनने वाला है वो कौन होता है? Second person. जो सुनने वाला है वो है सेकंड पर्सन, you. तो यू कौन कहलाता है? Second person. बाबू भाई समझ में आया? फर्स्ट पर्सन कौन? बोल के बताओ, फर्स्ट पर्सन कौन? फर्स्ट पर्सन के साथ क्या लगेगा? बट फर्स्ट पर्सन कौन होता है बताइए? For two or more names we use speaker first person and listener is second person. हाँ, लिसनर की spelling L I S T N E R, हाँ, listen, listen, ear, very good. तो जो बोलने वाला है वो आई और वी, और जो सुनने वाला है वो है you, second person, और थर्ड पर्सन होता है ही, she, it, दे। ये बाकी जो है जिनके बारे में बात हो रही है कौन कहलाते हैं? Third person. क्या बताया? जिनके बारे में बात हो रही है। तो बोलने वाला आई और we first person, सुनने वाला you second person, जो हमारे सामने खड़ा है, जिससे हम बात कर रहे हैं, जैसे मैं अभी आपसे बात कर रहा हूँ, और जिसके बारे में बात हो रही है, और मान लो मैं english की बात कर रहा हूँ तो english कौन कहलाएगा? Third person. कोई भी चीज़ हो सकती है, या किसी व्यक्ति को भी कह सकते हैं। ठीक, प्रेजेंट में क्या लगाना है जल्दी से रिपीट करो।
आई के साथ एम, आई के साथ क्या लगेगा? एम, वी के साथ आर, यू के साथ are, he she it are, is are, right. एक स्टूडेंट का क्वेश्चन आया है कि सर ऑर्गेनाइजेशन के साथ क्या लगेगा? Very simple, organisation is a singular noun, organisation is a singular noun. अगर वो ऑर्गेनाइजेशंस कर देंगे, प्लूरल कर देंगे तो उसके साथ आर आएगा। सिंगुलर है इज, प्लूरल है आर। ओके, तो रिपीट आफ्टर मी, बस मेरे साथ बोलिए, बोलना कैसे है? I'm, repeat after me, I'm, we are, you are, he's, she's, it's, they are. Understand? Understand? Yes, let's go ahead. Now next slide is about past. It's about past. Dinesh, thank you. Khushbu Tomar, he is, shit is Amit Kumar, Amit Kumar Yadav, Neeraj Mishra, very nice guys, सही जा रहे हैं आप लोग, टारगेट हिंदी। हाँ चलो सब्जेक्ट में आते हैं, फिर से वही सेम सब्जेक्ट है। आ, अब इनके साथ पास्ट में क्या होगा ध्यान रखना है। मैंने आपको जैसे शुरू में समझाया था, फिर से देखिए यहाँ पर, यहाँ पे क्या बताया था मैंने आपको, याद आया? इज और एम की जगह क्या लगाना है? वॉज। इज और एम की जगह क्या लगाना है? वॉज। और आर की जगह क्या लगाना है? वर। ठीक, पास्ट पे चलते हैं फिर से। पास्ट सेशन में क्या हो रहा है बात करते हैं। आई के साथ वॉज, प्लूरल सब्जेक्ट कौन कौन से हैं? वी, यू, दे। इनके साथ क्या लगाना है? वर। प्लूरल सब्जेक्ट के साथ वर, बाकी जो बच्चा उसके साथ वॉज। तो इसमें याद रखने वाली बात क्या है? प्लूरल सब्जेक्ट के साथ वर, सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ वॉज, आई के साथ भी वॉज लगेगा, आई के साथ भी वॉज लगेगा। देखिए एक कंडीशन आती है जब आई के साथ वर भी लगता है, ये मैं आपको आगे जाके जब थोड़ा और एडवांस लेवल पे आएँगे तो मैं आपको समझाऊँगा। अब बात करते हैं कि इसको प्रोनाउंस कैसे करना है। ज्योति, हाँ सही कह रहे हैं, I N V. Amit Kumar पूछ रहे हैं कि sir I N V was होगा क्या? नहीं, अच्छा आप ये बता रहे हो I N V के साथ नहीं, आई के साथ वॉज, we के साथ वर, आई के साथ वॉज, we के साथ वर। ओके, हाँ, लेकिन अगर आई और वी को कनेक्ट करके आ जाए तो क्या हो जाएगा? कैसे होगा? I and we, hmm, I and we की we and I, I and we, है ना। तो अगर ये कनेक्ट करके एंड से कनेक्ट करके आते हैं तो ये प्लूरल हो जाएँगे, और प्लूरल हो जाएँगे तो प्लूरल वर्ब लगेगी। जैसे you and I are working on English, you and I are working on English. अब देखो आई के साथ आर लग रहा है, कौन कहता है कि आई के साथ आर नहीं आता? अगर उसके साथ एक और सब्जेक्ट जोड़ा जाए तो वो प्लूरल बन जाएगा। You and I अब मिला के दो हो गए, प्लूरल हो गया तो आर लगेगा। You and I are working on English, learning English, right. तो यहाँ पर प्लूरल सब्जेक्ट हो जाएगा तो आर लग जाएगा। अभी हम बात कर रहे हैं पास्ट की, तो पास्ट में आई के साथ वॉज। एक बात ध्यान रखना गाइज, ऐसा कभी लिखना मत, बिल्कुल मार्क नहीं मिलेंगे। ऐसा शॉर्ट में नहीं लिखना है, ये मैंने प्रोनाउंसिएशन के लिए बताया आपको, ठीक है ना। इसको ऐसा लिखना नहीं ना, ऐसा आयवा कर दोगे तो समझ नहीं पाएगा एग्जामिनर, मन मार्क्स काट देगा आपके। ये राइटिंग में यूज नहीं करना है, स्ट्रिक्टली टेलिंग यू, ये जो लिखा हुआ है शॉर्ट फॉर्म, ये रिटर्न लैंग्वेज में यूज नहीं करना है। ओके, आपको केवल बोलना कैसे इसलिए रखा गया। बोलिए आई वाज, बोलिए आई वाज, हाँ ठीक है, आई वाज, आई, आई वाज, और यहाँ पे आई वा नहीं, ये, ये आई वा नहीं, यहाँ पे होना चाहिए we, I was, we were, we were, बोलिए मेरे साथ, we were, we were, we were, I was, we were, you were, you were, yes, he was, he was, she was, it was, they were, they were. देखिए ये फ्लुएंसी टेक्निक सिखाई जा रही है आपको। ये इसी तरह आपने कभी अच्छा english फिल्में देखे हैं? english फिल्म में जब लोग बात करते हैं तो कैसे बोलते हैं, hey where are you going. I am sorry guys, nobody talks this way. आपको क्या बोलना है, hey where are you going, where are you going. अब मैंने बोला वेयर आर, कहाँ गया वेयर आर यू गोइंग में आर कहाँ है, गुम गया, वो ऐसा था, right, where are, where are. Okay, so, uh, I think, uh, we can go for it. Abhishek, let's try. Okay, so I was, you were, अब बोले मेरे साथ, I was, I were, you were, he was, she was, it was, they were. Once again, I was, we were, you were, he was, she was, it was, they were. Okay, now let's go for the next lesson. Next lesson है फ्यूचर का। फ्यूचर में फिर यही सब्जेक्ट हैं। आप बोलेंगे सर फर्स्ट पर्सन है तो आई के साथ शैल भी लगता है, विल भी लगता है। आई के साथ शैल भी लगता है, विल भी लगता है, दोनों होता है। आई के साथ शैल भी लगता है, विल भी लगता है, ठीक। लेकिन स्पोकन english में इस तरह से बोलो, दोनों क्लास में डबल एल है ना, तो ऐसा बोलो I will be, will be, I will be, will be, you will be को बोलो you will be, he will be, she will be, they will be, it will be. बस इतना ही तो करना है। Come on, I will be, will be, you will be, he will be, she will be, it will be, they will be. चलिए अब थोड़ा सा और डिटेल में जाते हैं। नेगेटिव बनाएंगे तो क्या करना है, प्रेजेंट में नेगेटिव बनाते हैं। एम, जो भी हेल्पिंग वर्ब्स हैं, जो भी हेल्पिंग वर्ब्स हैं उसके साथ आपको क्या कर लेना है, बस नॉट जोड़ना है। आई एम नॉट को शॉर्ट में मत बोलो, एमंट नहीं बोलो, एमंट नहीं बोलोगे, आपको क्या बोलना है, I am not. We are not को शॉर्ट में बोलो aren't, aren't. Repeat after me, aren't. Yes.
You aren't, he isn't, she isn't, it's, it isn't, they aren't, they aren't. Guys कुछ नहीं करना है, बस घर में बैठ के मुझे कॉपी करना है और रिपीट करते जाना मैं जो भी बोल रहा हूँ, ठीक है ना, तभी ये फ्लुएंसी आएगी। नेगेटिव में हो गया, अब क्वेश्चन में आओ। क्वेश्चन में क्या होगा, is am are subject के आगे आ जाएंगे, is am are subject के आगे आ जाएंगे बस। और जब क्वेश्चन पूछ रहे हो तो क्वेश्चन टोन में पूछो, एम आई अ स्टूडेंट, लगना चाहिए ना आप क्वेश्चन पूछ रहे हो किसी से। Yes, very good guys, Jyoti, Payal, Surabhi, Rajdeep, target Hindi, Manoj, Payal, सही जा रहे हो, वेरी गुड गाइस, कनेक्ट रहिए, बहुत अच्छा चल रहा है सब कुछ। हाँ, हो सकता है मेरा वीडियो फिर अटक गया हो, कोई नहीं, इसका भी इशू निकाल लेंगे, अभी तो सीखो, english में ध्यान दो, ठीक है। Am I a student, are we a student, no sorry sorry, are we students, are we students, question पूछो, क्या हम स्टूडेंट्स हैं, are we students, are you a student, question है तो राइजिंग टोन आने चाहिए, लास्ट वाला पार्ट आपका ऊपर जाना चाहिए। Are you a student, is he a student, is she a student, <clears throat> is it a nice day, are they students. इस तरह से आपको राइजिंग टोन में बोलना है। आज दिन भर यही करना है, अभी खाना खाते खाते आपको बोलना है एम आई अ स्टूडेंट, बोलिए मेरे साथ, very good. Are we students, repeat. Hmm, are you a student, is he a student, is she a student. पूरे वर्ड, पूरे सेंटेंस को ऐसा बोलो जैसे आप पूरा एक सेंटेंस नहीं वर्ड बोल रहे हैं। Is it a nice day, are they students, very nice, ऐसे करना है। और इंटर नेगेटिव मतलब ये नेगेटिव और इंटरोगेटिव दोनों का, दोनों का कॉम्बिनेशन है। तो कैसे बोलेंगे, am I not a student, am I not a student. Hmm, oh guys, I am, I am live again, no? I'm sorry, I was think I was, uh, drinking water. <clears throat> Am I not a student? Aren't we students? बोलिए मेरे साथ, सुनाई दे रहा है आपको guys? Yes, we are students. Ravi कह रहे हैं we are student. Am I a student? Poonam याद रखो कि आई जब भी लिखोगे अकेला तो हमेशा कैपिटल लिखा जाता है। Are you a student? Target Hindi, ये गंदी आदत छोड़ दो, ऐसा शॉर्ट में लिखना बंद करो, पूरा पूरा लिखने की आदत डालो। Are you a student, are ऐसे नहीं लिखेंगे। Are you very good, are you student, are you, I am not a student, yes sir, it's okay sir, thank you, thanks, I mean you allowed me to drink water. Am I not a student? Yes sir, that's good. Rajdeep, Rajdeep, Deepa, Jyoti, target Hindi, Suresh, Rajdeep, बहुत सही जा रहे हैं सुरभि, आगे बढ़ रहे हैं। इंटर नेगेटिव में बोलेंगे am I not a student, repeat after me, am I not a student, aren't we students, aren't you students, repeat, aren't you students, repeat, Yes, very good. Aren't he a student? Um, isn't he a student? Isn't she a student? Isn't it a nice day? Isn't it a nice day? It's a lovely day. Isn't it a nice time? Yes, we are spending nice time here learning English, trying to speak very fluent English, working on the pronunciation, and we are gonna rock. I know that very well, yeah, isn't it? <laughs> Yes, ऐसे English बोलना है एक दिन guys. And the students, yes, they are. चलिए थोड़ा और आगे बढ़ते हैं। अब थोड़ा सा सीरियस मैटर आ रहा है। सीरियस मैटर मतलब आपको यहाँ पर सिंसियर होकर सुनना है। अभी तो प्रोनाउंसिएशन और इस पर काम किया कि कहाँ क्या लगता है। अब आगे देखते हैं। देखिए ये टू बी के दो फंक्शन होते हैं। कितने फंक्शन होते हैं गाइस? कितने फंक्शन होते हैं बताइए मुझे। आपको स्क्रीन पे दिख रहा है? How you spoke you, wow wow, I say wow. <laughs> Thank you Payal, thank you Ravi. चलिए आ, मैं आ रहा हूं। आप बताओ मैंने आपको क्या बताया, कितने रोल होते हैं, कितने फंक्शन होते हैं टू बी वर्ब के? दो फंक्शन होते हैं। हेलो मोक्ष, हाँ yes you are my old student, nice to see you Moksh. दो फंक्शंस होते हैं, दिख रहा है आपको सामने स्क्रीन पे। पहला होता है एज ए मेन वर्ब और दूसरा होता है एज ए हेल्पिंग वर्ब। जैसे किसी भी फिल्म में एक हीरो के दो रोल होते हैं, है ना। ऐसे जैसे अभी लास्ट टाइम ऐसा मुझे याद है धूम थ्री आई थी जिसमें आमिर खान के दो रोल थे, ठीक है नहीं थे। ऐसे यहाँ पर भी टू बी वर्ब के दो रोल हैं, as a main verb, as a helping verb. Time तो हमेशा बताएंगे, present time, past time, future time. उसके साथ साथ क्या करती है ध्यान दो, जब ये एज ए मेन वर्ब होती है तो उसके साथ कोई दूसरी वर्ब यूज नहीं होती। जब ये मेन वर्ब यूज होगी तो इसके साथ कोई दूसरी वर्ब यूज नहीं होगी। और अगर हो गई, जैसे आईएनजी फॉर्म अगर हो गई तो ये is, am, are ये सब क्या बन जाएंगे, हेल्पिंग वर्ब। मतलब कहने का यह है is am are was were will be shall be के बाद अगर आईएनजी वर्ब लग जाए तो कंटिन्यूअस टेंस। ध्यान देना क्या बोला, is am are is am are के साथ ING verb present continuous, is was were के बाद ING form past continuous, will be shall be के बाद आईएनजी वर्ब फ्यूचर कंटिन्यूअस। ठीक है, इसके बाद थर्ड फॉर्म भी लगती है। अगर is am are plus third form हो गया तो वो कहलाएगा प्रेजेंट इंडेफिनिट का passive voice. Was were plus third form तो पास्ट इंडेफिनिट का passive voice, will be shall be plus third form तो फ्यूचर इंडेफिनिट का पैसिव वॉइस।
Understand? जब ये as a helping verb use करेगा तो दो काम होंगे। Is am are was were will be shall be के बाद आईएनजी फॉर्म आई तो continuous tense, is am are was were will be shall be के बाद वर्ब की थर्ड फॉर्म आई मतलब वो passive voice. Is am are है तो प्रेजेंट इंडेफिनिट का passive voice, was were plus third form है तो पास्ट इंडेफिनिट का passive voice, will be shall be plus third form है तो फ्यूचर इंडेफिनिट का पैसिव वॉइस। जिनके टेंस थोड़े से भी क्लियर है ना उन्हें बात अच्छे से समझ में आ गई होगी, और जिनके टेंस क्लियर नहीं है दोस्तों उनको घबराने की जरूरत नहीं है, मैं आपको डिटेल में एक एक चीज पढ़ाऊंगा। अभी मेरा फोकस है to be as a main verb. मैं आज आप, आज आपको क्या पढ़ा रहा हूँ, to be as a main verb, ये हम बाद में पढ़ेंगे। To be as a helping verb बाद में पढ़ेंगे। To be as a main verb का बेसिक काम क्या होता है, स्टेट बताना। स्टेट समझते हैं, गुजरात, मध्य प्रदेश, दिल्ली, मुंबई, महाराष्ट्र। <laughs> देखिए स्टेट का मतलब होता है, एक और मतलब होता है दशा, अवस्था, the state, right. So I am a teacher. अच्छा एक बात बताओ, I am a teacher, I am talking about me. Very good Jyoti, हाँ सही बोल रहे हैं, थर्ड फॉर्म लगी है तो पैसिव वॉइस। सुरभि कह रहे हैं can you explain present passive in detail. Of course Surabhi, मैं जब पैसिव वॉइस के लेसन पे आऊँगा मैं आपको एक एक चीज़ समझा दूंगा। अभी इन शॉर्ट मैंने बताया is am are plus third form लगाई तो प्रेजेंट इंडेफिनिट का पैसिव वॉइस। अगर आपको थोड़ा बहुत भी आता है तो आपको समझ में आ जाएगा। क्लियर हुआ ना? वेरी गुड, वेरी गुड, है ना। अभी हम क्या पढ़ रहे हैं, to be as a main verb in simple sentence. I am a teacher में ये बताओ, आई एम अ टीचर, इस सेंटेंस में क्या कोई एक्शन हो रहा है? No action at all. It is simply telling that I am a teacher, I am a teacher, मैं टीचर हूँ, दैट्स इट। तो यहाँ पे कोई एक्शन नहीं है। इसका मतलब ये है जब is am are as a main verb आएगी तो क्या बताएगी? State. He is a student, he is a student, कोई एक्शन हो रहा है? नहीं हो रहा, मतलब ये इस किस तरह काम आ रही है, इस तरह किस तरह यूज हो रही है, स्टेट बता रही है, वह स्टूडेंट है। He isn't a teacher, he isn't a teacher, मतलब वो टीचर नहीं है। अभी नेगेटिव हो गया लेकिन अभी भी स्टेट बता रही है। We are Indians, we are Indians, you are my friend, I was a student, we were absent yesterday, we were absent yesterday. तो we were, we were, yes, pronunciation भी ध्यान देना है। आप बोलिए मेरे साथ, I am a teacher, good, he is a student, good, he isn't a teacher, nice, we are Indians, hmm, you are my friend, I was a student, we were absent yesterday, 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 I am a cricketer. Ravi Mehra कह रहा है I am a cricketer.
Nice, I am a teacher. Khushboo Tomar is saying I am a teacher. Deepa भी कह रहे हैं I am a teacher. Wow, I my I mean mind blowing. It is really great that some of the teachers have also been associated with this session. That's great, that's nice. We are really going well. So आगे बढ़ते हैं। To be as a main verb, to, to be as a helping verb. अभी हमने समझा to be as a main verb जब आएगी तो स्टेट बताएगी, राइट? अगर is am are was were के बाद will be shall be के बाद I N G लगा तो कंटिन्यूअस टेंस, थर्ड फॉर्म लगी तो पैसिव वॉइस। आज इतना शॉर्ट में बहुत है। आगे बढ़ते हैं, चलो एक टेस्ट कर रहे हैं आपका, आंसर दो। फर्स्ट है आपको बताना है प्रेजेंट पास्ट। अगर पास्ट का रेफरेंस है तो पास्ट होगा, फ्यूचर का हो तो फ्यूचर होगा, कुछ नहीं है तो प्रेजेंट है। आई एम <laughs> बताओ, I blank a student, answer दो। बस सिंपल है, आप लोग को आंसर देना है, मुझे ये देखना है आपको कितना समझ में आया। Rajdeep, I was a student, मैं बोल रहा हूं अगर पास्ट का रेफरेंस नहीं है तो प्रेजेंट की वर्ब लगाओ। Good evening Saurabh, good evening. Teachers के teacher Sandeep sir, thank you, thank you. No actually no comparison at all यार, सबका बहुत अच्छा वे है, सबका अपना तरीका है और मैं बस सिंपली मैं no comparison at all, thank you. Every teacher is good. Teacher एक सोली बहुत अच्छी होती है, अगर आप टीचर हैं तो बहुत अच्छी आत्मा है जो सबको कुछ देना चाहती है, दैट्स इट, राइट। आप तो ये बताओ कि uh, हाँ I am a student, answer आ गया, आंसर आ गया, तो यहाँ पे क्या आएगा? एम, वेरी गुड, बोलिए मेरे साथ, I am a student, I am a student, nice. अब सेकंड बताइए, वी, इसमें कोई पास्ट का रेफरेंस नहीं है तो क्या आना चाहिए? I am waiting for your answer. Payal, thank you so much for the compliment. Prakash, बताइए अब नेक्स्ट में क्या आना चाहिए? वी ब्लैंक स्टूडेंट्स, क्या आना चाहिए? We are, yes, Khushboo says we are, Deepanshu, Prakash, Sahil, very Sahil, I am a student हो गया, अब इसका आंसर चाहिए आर आना चाहिए, we are students, we are students, right. Now next बताओ, she blank absent yesterday. Good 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 going, all of you good going. अब आपकी स्क्रीन पे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया है, she blank absent yesterday, she blank absent yesterday, she was absent yesterday, very nice. यहाँ पे वाज आना चाहिए क्योंकि she singular subject है। सही आंसर दिया आपने, सबने सही आंसर दिया। अच्छा नेक्स्ट बताइए, नेक्स्ट क्या होना चाहिए?
हम्म, सही आंसर जा रहे हैं सबके। रवि, खुशबू, ज्योति, प्रकाश। नहीं शिवम, इज नहीं आएगा बेटा। देखो बात कब की हो रही है, यस्टरडे की। तो यस्टरडे की बात हो रही है तो क्या आना चाहिए, वॉज आना चाहिए। यस्टरडे लगाया ना, उससे आपको गेस करना है कि बात पास्ट की हो रही है, इसलिए वॉज लगाना है। नाउ फोर्थ वाला बताइए, आपकी स्क्रीन पे है, they blank in Delhi last month. क्या आएगा इसका? They were in Delhi last month. Yes, पिछले महीने वो दिल्ली में थे, पिछले महीने वो दिल्ली में थे, ये आंसर होना चाहिए आपका, बिल्कुल सही बताया आपने है। They were in Delhi last month. Shivam Patel, Jyoti again, Deependra, Deepanshu Gaur, they were in Delhi last month. बोलिए इसको मेरे साथ, they were, they were, they were in Delhi last month, they were in Delhi. देवर नहीं बोल रहा हूं मैं, देवर भाभी वाला। <laughs> Right, they were, they were in Delhi, no, they <laughs> they were in Delhi last month, मतलब वे लोग आ, आ, पिछले महीने दिल्ली में थे। ओके, नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया, बताइए आंसर बताइए। She, uh, Tina blank successful in future, Tina blank successful in future, क्या आएगा? Will be, right. आप लोगों ने बिल्कुल आंसर सही देना चालू कर दिया। और नेक्स्ट क्वेश्चन बताइए, इसमें क्या आना चाहिए? अभी आपकी स्क्रीन पे आएगा। <laughs> They were in Delhi last month. हम्म, सही आंसर है आपका। टीना का आंसर क्या आया? Will be, Tina will be successful in future. Yes, correct answer. काफी सारे स्टूडेंट्स का करेक्ट आंसर है। और सिक्स्थ बताओ, सिक्स्थ क्वेश्चन आ गया आपकी स्क्रीन पे। आपकी स्क्रीन पे आ गया आई प्लस के बाद क्या आना चाहिए? शैल कि विल? शैल आना चाहिए कि विल आना चाहिए? Leave from twenty third to fourth January. Guys मैंने अपने बारे में बताया है, है ना, मैं <laughs> इस बीच सेशन नहीं ले पाऊंगा, लेकिन I promise when I come back I am gonna rock with all of you and each and everybody who is being associated with Paramount Institute, with Sandeep sir, with all the teachers of Paramount. We are a very big team, guys. हम लोग एक मिशन लेके चले हैं। हम आने वाले टाइम में आप देखेंगे मेरे साथ जुड़े हुए लेक्चरर्स जो हैं वो भी साथ में आएंगे और परफॉर्म करेंगे। आपको मेरा एक काम करना है कि जाके सेशन लोगों के साथ शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, राइट? तो अब आंसर दे दीजिए। सिक्स का आंसर क्या है? Shall be, I will be. Very Payal समझ गए कि सर spoken english के हिसाब से तो आई होना चाहिए। यस, बट देखिए यहाँ पे शैल बी बोलेंगे Grammar के हिसाब से चलें तो शैल आंसर होना चाहिए, लेकिन आप स्पोकन के हिसाब से बोलो आई विल बी, हमने आपको लास्ट में बताया था, बस आपको तो डबल एल ध्यान देना है, I will be, I will be on leave, लेकिन एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से आई के साथ शैल आज भी लगता है, राइट। चलिए तो thank you guys, that's it, आज का सेशन ओवर होता है। एक बार रिवीजन करो, आज आपने क्या पढ़ा, to be as a main verb, क्या पढ़ा आपने, to be as a main verb. रच राव सर्च कह रहे हैं no sir please continue, I will surely come again tomorrow. मैं अच्छा एक काम करता हूँ, एक नया सेशन कल लेके आता हूँ मैं आपके लिए, ठीक है। अभी तो मैं हूँ, मैंने आपको बोला मैं ट्वेंटी थर्ड से लाइव जा रहा हूँ, आई मीन ऑफ जा रहा हूँ ट्वेंटी सेकेंड से, तभी दो दिन तो मैं हूँ ना। तो आ, हम लोग नेक्स्ट सेशन फिर से स्टार्ट करेंगे कल, और आज के लिए इतना काफ़ी है। Good night all of you, good night. Surabhi, Shreyansh, Karan, Diwan, Payal, Varsha, everybody, thank you, thank you, thank you so much all guys, love you all and, um, good night, sweet dreams. और हाँ, लेकिन एक बात ध्यान रखना, इस लेक्चर को अभी एक बार फिर से रिवाइज करना है, और जैसे मैंने प्रोनाउंसिएशन बताया वैसे प्रोनाउंसिएशन भी करना है। हम्म, आपको बहुत फ्लुएंट english बोलना सीखना है। The ultimate goal, see, as why I started this session, the if this English is barrier in your career, if this English is barrier in your career, you have to completely root it out. You have to completely eradicate it from your whole personality. You should be able to speak so fluent, so fabulous, so flawless English that people have that, you know, say that, wow, what a, what impeccable English you have, right? ऐसा लोग बोले जब आप बोले, आएगा वो टाइम भी आएगा, अभी तो शुरुआत है, अभी तो मैंने शुरू ही किया है। <laughs> Okay guys, that's all, have a nice time. Share जरूर कीजिए, लाइक कीजिएगा। Bye bye, good night.